नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Special GuruG यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की ये जो वीडियो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जो दिल्ली गवर्नमेंट में टीजीटी उर्दू की नौकरी लेना, लेना चाहते हैं या फिर टीजीटी उर्दू की वैकेंसी का वेट कर रहे हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिल्ली गवर्नमेंट के अंदर टीजीटी उर्दू मेल और फीमेल की जो वैकेंसी है उसका पूरा स्टेटस यहाँ पर बताने वाला हूँ। आरटीआई के माध्यम से ये सारी जानकारी उपलब्ध कराई गई है और ये आरटीआई किसके द्वारा लगाई गई है और किस प्रकार से हमें जानकारी उपलब्ध कराई गई है, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। इसके साथ साथ दोस्तों, आपने जैसा कि थंबनेल में देख लिया होगा, आने वाली टीजीटी उर्दू की जो 730 वैकेंसी है उसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ और उसको आपको कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसी देखने को मिलेंगी ये सारी बातें और तैयारी किस तरीके से करनी है टीजीटी उर्दू बनने के लिए, ये सारी बातें भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो शुरू से आखिर तक ये वीडियो जरूर देखिए दोस्तों, जो भी साथी दिल्ली गवर्नमेंट में टीजीटी उर्दू बनना चाहते हैं। तो अगर हम बात करें दोस्तों आरटीआई की, आपकी स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है 17 मई 2023 की ये आरटीआई लगाई गई थी शमसुद्दीन सर द्वारा और इन्हीं के द्वारा दोस्तों ये सारी जो जानकारी है हमें आरटीआई के माध्यम से उपलब्ध कराई गई है। तो आइए बात कर लेते हैं क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर आरटीआई में पूछी गई थी और क्या-क्या आंसर हमको आरटीआई में देखने को मिले हैं। टोटल अगर सैंक्शन पोस्ट की बात करें टीजीटी उर्दू मेल और फीमेल दिल्ली गवर्नमेंट के अंदर कितनी है, तो टोटल दोस्तों यहाँ पर एक हज़ार उनतालीस पोस्ट टोटल सैंक्शन की गई हैं टीजीटी उर्दू मेल और फीमेल मिलाकर, जिसमें से दोस्तों दो सौ उनसठ पोस्ट यहाँ पर रिजर्व करी गई हैं डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए, यानी एग्जाम द्वारा फिल की जाएंगी ये दो सौ उनसठ पोस्ट। इसके बाद अगर हम प्रमोशन कोटा से फिल होने वाली वैकेंसी की बात करें टीजीटी उर्दू में, तो 780 सीटें ऐसी रहेंगी जो कि डिपार्टमेंटल प्रमोशन कोटा में रखी गई हैं। आगे चौथा जो आंसर हमें यहाँ पर देखने को मिला है, 140 पोस्ट टीजीटी उर्दू फीमेल की, यहाँ पर हम फीमेल की बात कर रहे हैं, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए सैंक्शन रखी गई हैं 1 जनवरी 2023। तो ये सारा डाटा 1 जनवरी 2023 के हिसाब से यहाँ पर दिया है और आरटीआई का जो रिप्लाई हमें मिला है वो 1 जून 2023 को यहाँ पर आप डेट देख सकते हैं, ये दिया गया है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा। अगला क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, यहाँ पर आंसर जो मिला है 119 पोस्ट जो हैं टीजीटी उर्दू मेल की, ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, रिक्रूटमेंट के लिए सैंक्शन रखी गई है। अब आगे अगर बात करें 45 यानी 45 पोस्ट जो टीजीटी उर्दू फीमेल की है वो यहाँ पर पहले से ही ऑलरेडी फिल्ड हैं, रेगुलर वर्किंग टीचर यहाँ पर काम कर रहे हैं 45, और इसमें से गेस्ट टीचर की संख्या हटा दी गई है, तो टोटल 45 रेगुलर यहाँ पर टीजीटी उर्दू फीमेल टीचर लगे हुए हैं। और direct recruitment reserve TGT Urdu female के लिए यहाँ पर 81 सीटें हैं और टीजीटी उर्दू मेल के लिए यहाँ पर 68 यानी 68 सीटें रखी गई हैं। अब अगर टीजीटी उर्दू मेल जो रेगुलर वर्किंग है उनकी अगर बात करें तो 78 पोस्ट यहाँ पर फिल हो चुकी हैं, रेगुलर वर्किंग टीचर काम कर रहे हैं।
इसके बाद प्रमोशन कोटा से अगर बात करें, जो 43 पोस्ट यानी तिरालीस पोस्ट जो है टीजीटी उर्दू फीमेल की, वो फिल्ड करी गई हैं प्रमोशन के द्वारा। अब बात करते हैं दोस्तों आने वाली वैकेंसी की, कितनी वैकेंसी आने वाली हैं, कौन सी कैटेगरी में आने वाली हैं, उनके बारे में बात करते हैं, जिसके लिए यहाँ पर आपको जानकारी दी जा रही है। रिक्विजिशन जो है दोस्तों चार सौ पैंसठ वैकेंसीज, काफ़ी सारी वैकेंसीज है दोस्तों, जिसमें यूआर की 332 रहेंगी, ईडब्ल्यूएस की 0, ओबीसी की 19, एससी की छिहत्तर और एसटी की 38 पोस्ट। टोटल यहाँ पर चार सौ पैंसठ वैकेंसीज टीजीटी उर्दू फीमेल की यहाँ पर रिक्विजिशन DSSSB को भेज दिया गया है। यहाँ पर लिखा है has been sent to DSSSB, यानी इतनी सीटों का एडवर्टाइजमेंट निकालने के लिए जो रिक्विजिशन है वो दिल्ली गवर्नमेंट ने DSSSB को भेज दिया है, यहाँ पर बोला गया है। और ये सारा मैटर जो है DSSSB के अंडर प्रोसेस में रखा गया है, यानी रिक्विजिशन यहाँ पर भेज दिया गया है, DSSSB द्वारा एडवर्टाइजमेंट निकाला जाना अभी अंडर प्रोसेस चल रहा है। तो टीजीटी उर्दू फीमेल बनने के लिए यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा सुनहरा मौका देखने को मिलेगा दोस्तों। 2023 में अगर ये वैकेंसी आ जाती है, जिसकी पूरी उम्मीद है कि 2023 में ही एडवर्टाइजमेंट आ जाएगा टीजीटी उर्दू फीमेल के लिए, चार सौ पैंसठ यहाँ पर टोटल वैकेंसी देखने को मिलेंगी और कैटेगरी वाइज वैकेंसी का ब्यौरा भी आपको यहाँ पर मिल गया है। अब बात करते हैं टीजीटी उर्दू मेल की, तो यहाँ पर दोस्तों टीजीटी उर्दू मेल की जो सीटें मिलेंगी आपको दो सौ पैंसठ टोटल वैकेंसी का एडवर्टाइजमेंट देखने को मिल जाएगा 2023 में ही, जिसमें एक सौ चौहत्तर सीटें यूआर की रहेंगी, ईडब्ल्यूएस की दो सीटें रहेंगी, ओबीसी की 16 हैं, एससी की उनचास सीटें हैं और एसटी की 24 सीटें हैं। तो टीजीटी उर्दू मेल के लिए यहाँ पर दो सौ पैंसठ सीटों का रिक्विजिशन DSSSB को भेज दिया गया है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा और इसका एडवर्टाइजमेंट DSSSB द्वारा निकाला जाना बाकी है। तो दोस्तों टीजीटी उर्दू मेल की दो सौ पैंसठ है और फीमेल की यहाँ पर चार सौ पैंसठ है। टोटल दोस्तों आपको टीजीटी उर्दू मेल और फीमेल मिलाकर दिल्ली गवर्नमेंट के अंदर 730 सीटों का एडवर्टाइजमेंट DSSSB द्वारा देखने को मिलने वाला है 2023 में। ये एक बहुत बड़ा नंबर है दोस्तों, क्योंकि हर बार की तरह यहाँ पर यही होता है कि हर बार जो उर्दू के कैंडिडेट्स हैं नहीं मिल पाते हैं और ये सीटें खाली चली जाती हैं, जिसके कारण ये सीटें फिल नहीं हो पाती हैं और उर्दू लैंग्वेज के टीचर दिल्ली गवर्नमेंट को नहीं मिल पाते हैं। इस बार दोस्तों बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका आप सभी को देखने को मिलेगा। जितने भी साथी मेल हो या फीमेल हो टीजीटी उर्दू दिल्ली गवर्नमेंट में बनना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका मिलेगा इस बार यहाँ पर अपनी तैयारी करने का और एग्जाम में बैठने का। ये सारी जानकारी दोस्तों हमें शमसुद्दीन सर द्वारा दी गई है और ये जानकारी जो है सियासी तकदीर जो न्यूज़पेपर है उर्दू का, उसमें भी ये सारी जानकारी शमसुद्दीन सर द्वारा यहाँ पर हमें बताई गई है और उनके द्वारा यहाँ पर इस वैकेंसी के बारे में पूरा स्टेटस बताया गया है। इसके साथ साथ इस अखबार में यहाँ पर शमसुद्दीन द्वारा यहाँ पर सभी कैंडिडेट जो कि टीजीटी उर्दू मेल या फीमेल की तैयारी कर रहे हैं और दिल्ली गवर्नमेंट में टीजीटी उर्दू बनना चाहते हैं, उन सभी को बहुत सारे मशवरे दिए गए हैं कि आपको इन वैकेंसी की तैयारी किस प्रकार करनी है, क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। ये सारी बातें शमसुद्दीन सर ने इस न्यूज़पेपर को यहाँ पर बताई हैं और न्यूज़पेपर ने ये सारी जानकारी अपने इस पेपर में यहाँ पर छापी हैं। तो जितने भी साथी उर्दू की तैयारी कर रहे हैं वो इन सभी पॉइंट्स को एक बार अच्छे से ज़रूर रीड करें ताकि उनको तैयारी करने में काफ़ी ज़्यादा मदद और हेल्प हो सके। इसके साथ साथ यहाँ पर और अधिक जानकारी आपको इस न्यूज़पेपर में मिल जाएगी। आप चाहें तो दोस्तों अपनी स्क्रीन का ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और जो भी जानकारी यहाँ पर शमसुद्दीन सर द्वारा टीजीटी उर्दू की तैयारी के लिए बताई गई है, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं कि तैयारी करते समय क्या-क्या चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, वो सारी बातें आप अच्छे से पढ़ सकते हैं और अपने जहन में बिठा सकते हैं। कुछ बातें दोस्तों मैं भी आपको यहाँ पर शेयर करना चाहता हूँ। अगर आप दिल्ली गवर्नमेंट में टीजीटी उर्दू की तैयारी कर रहे हैं या फिर टीजीटी उर्दू का टीचर बनना चाहते हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको यहाँ पर तैयारी करते समय ध्यान में रखनी है। सबसे पहली और इम्पोर्टेंट बात दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको जो अपनी तैयारी करनी है वो दोनों तरह के फॉर्मेट को लेकर तैयारी करनी है। दोनों तरह के फॉर्मेट से मेरा मतलब है कि पेपर आपका ऑनलाइन होता है डी ट्रिपल एस बी में, लेकिन आपको O M R based paper के लिए भी तैयार रहना पड़ेगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सीटेट का जो पेपर था हमेशा से ऑनलाइन नहीं होता था, पहले वो ऑफलाइन मोड में होता था और पिछले दो या तीन बार से सीबीएसई ने सीटेट का पेपर ऑनलाइन मोड में लेना शुरू कर दिया था, जिसके बाद से सभी कैंडिडेट्स यही समझ रहे थे कि अब से सीटेट का पेपर जो है ऑनलाइन ही हुआ करेगा। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं, एक या दो दिन पहले ही सीबीएसई ने एक नोटिस जारी किया है जिसमें बोला गया है कि सीटेट का जो पेपर है सेवनटीन्थ एडिशन यानी सत्रहवां जो उसका एडिशन है जिसका एग्जाम 20 अगस्त 2023 को होने वाला है, वो पेपर दोस्तों ऑनलाइन नहीं होगा। उसका पेपर का जो तरीका है उन्होंने ऑफलाइन मोड में कर दिया है। तो इसी तरीके से मैं आपको एक सलाह दूंगा दोस्तों, जब भी आप टीजीटी उर्दू की तैयारी कर रहे हैं या डी ट्रिपल एस बी की किसी भी वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं तो हम ये मान के चलते हैं कि डी ट्रिपल एस बी इसका एग्जाम ऑनलाइन ही लेगा। लेकिन किसी एक सिनेरियो में अगर डी ट्रिपल एस बी द्वारा एग्जामिनेशन का जो तरीका है वो ऑनलाइन से हटाकर ऑफलाइन कर दिया जाए तो आपको उसको ध्यान में रखते हुए भी अपनी तैयारी करनी है। यानी आप अगर ऑनलाइन एग्जाम हो तो कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जाम भी दे सकें। इसके अलावा अगर ऑफलाइन एग्जाम होने लगे तो आपको अपनी तैयारी ओ एम आर शीट पे भी करनी चाहिए। जो भी आप प्रैक्टिस सेट लगाएंगे ओ एम आर शीट और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, ये दोनों ही तरीके से आपको अपनी तैयारी करनी चाहिए। ये था दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट पहला पॉइंट। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर और क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पर उर्दू की तैयारी के लिए ध्यान में रखनी चाहिए। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं दोस्तों कि अगर आप टीजीटी उर्दू की तैयारी कर रहे हैं और आप बिल्कुल ही फ्रेशर हैं, आपके पास कोई गाइडेंस नहीं है, तो दोस्तों सबसे पहले आपको किसी एक सीनियर से बात करनी चाहिए टीजीटी उर्दू या फिर जो उर्दू के जानकार हैं कोशिश करें कि दिल्ली गवर्नमेंट में जितने भी टीजीटी उर्दू के टीचर हैं उनमें से किसी से भी अगर आप संपर्क कर सकें तो उनसे आप सलाह गाइडेंस ले सकते हैं कि उर्दू की तैयारी आप किस तरीके से कर सकते हैं, कौन सी किताबें बेहतर रहेंगी टीजीटी उर्दू की तैयारी के लिए, ये सारी चीज़ें आप उनसे डिस्कस करके अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा जैसे कि आप सभी जानते हैं पार्ट ए और पार्ट बी दो पार्ट में जो टीजीटी का एग्जाम होता है वो डी ट्रिपल एस बी द्वारा लिया जाता है। पार्ट ए में पांच सब्जेक्ट होते हैं, Hindi, English, reasoning, general awareness यानी जीके और मैथमेटिक्स। ये पांचों सब्जेक्ट की तैयारी दोस्तों आपको अपने तरीके से करनी होगी, चाहे आप ऑनलाइन यूट्यूब के माध्यम से ये सारी तैयारी कर सकते हैं पांचों सब्जेक्ट की, या फिर ऑफलाइन किसी कोचिंग में या फिर सेल्फ स्टडी के द्वारा भी ये तैयारी आप कर सकते हैं। हिंदी के लिए अगर मैं किताब आपको सजेस्ट करूं सेल्फ स्टडी के लिए तो आप लूसेंट की हिंदी की किताब ले सकते हैं। मैथ और रीजनिंग के लिए दोस्तों आप आर एस अग्रवाल की किताब रेफर कर सकते हैं। इसके और इसके अलावा इंग्लिश की अगर तैयारी कर रहे हैं इंग्लिश सब्जेक्ट की टीजीटी के लिए, जो कि पार्ट ए का इंग्लिश का सब्जेक्ट आएगा, उसके लिए आप केडी कैंपस नीतू सिंह की जो किताब है, नीतू सिंह मैम की जो किताब है, उसको रेफरेंस लेकर वो तैयारी आप कर सकते हैं इंग्लिश की। और जनरल अवेयरनेस के लिए दोस्तों मैं आपको सलाह दूंगा कि आप यूट्यूब के माध्यम से या किसी भी माध्यम से आप जनरल अवेयरनेस की तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि जीके का कोई एक लिमिटेड सिलेबस नहीं होता। फिर भी अगर आप बेसिक अगर बुक पूछना चाहते हैं या बुक जानना चाहते हैं तो लूसेंट की जो जनरल अवेयरनेस की जो बुक होती है वो एक बेसिक किताब हो सकती है सभी तरह के कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए। उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी मिल जाएगी, तो आप उससे अपनी जीएस की तैयारी की शुरुआत कर सकते हैं। ये हो गया दोस्तों पार्ट ए। अगर हम पार्ट बी की अगर बात करें तो पार्ट बी होता है दोस्तों सब्जेक्ट स्पेसिफिक, जिसमें आपको क्वालिफाइंग मार्क्स लाना कंपलसरी होता है एग्जाम में। जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो 40% हैं, यानी 100 नंबर का पार्ट बी अगर रहेगा तो आपको कम से कम 40 मार्क्स यानी 40 क्वेश्चन बिल्कुल सही करने पड़ेंगे, यानी 40 मार्क्स लाने पड़ेंगे उस पेपर में पार्ट बी में। अगर आप ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपको मिनिमम 35 मार्क्स या 35% पार्ट बी में सिक्योर करने पड़ेंगे, तभी आपका कैंडिडेचर वैलिड रहेगा। मान लीजिए आपने पार्ट ए में 100 नंबर लिया है, सॉरी हाँ जी, पार्ट ए में 100 नंबर आप ले ले आते हैं और पार्ट बी में आपके 20 नंबर रह जाते हैं, तो दोस्तों आपका पार्ट बी यहाँ पर क्वालिफाई नहीं माना जाएगा। पार्ट बी में अगर आप ओबीसी कैटेगरी के हैं, ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो आपको 35 मार्क्स मिनिमम लाने पड़ेंगे। इसी प्रकार एससी, एसटी और पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए पार्ट बी में जो qualifying marks D triple S B रखे हैं वो 30% रखे हैं। तो बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको ये जानकारी पहले से ही मालूम है, लेकिन अगर किसी को ये जानकारी मालूम नहीं थी तो मैंने आपको ये जानकारी शेयर कर दी है कि पार्ट ए क्वालिफाई नहीं है, लेकिन पार्ट बी में आपको अपनी रिजर्व कैटेगरी के हिसाब से उतने मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स लाने होंगे, तभी आप मेरिट में शामिल हो पाएंगे, अदरवाइज आप मेरिट से बाहर कर दिए जाएंगे। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर पार्ट ए और पार्ट बी की तैयारी करनी है।
सबसे लास्ट और इम्पोर्टेंट बात जो मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा टीजीटी उर्दू की तैयारी के लिए, जैसा कि शमशुद्दीन सर ने भी इस न्यूज़पेपर में बताया है, जितने भी उर्दू के जानकार हैं वो ये न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो उन्हें सारी जानकारी यहाँ पर समझ आएगी। उर्दू भाषा के क्षेत्र में जितने भी संगठन हैं जो इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं, इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सभी संगठनों से अपील करना चाहूँगा कि आप जितने भी यहाँ पर काम कर रहे हैं उसमें एक काम ये भी कर सकते हैं कि जितने भी उर्दू के कैंडिडेट्स हैं जो टीजीटी उर्दू दिल्ली में बनना चाहते हैं, उन सभी के लिए एक गाइडेंस की, एक कोचिंग की आप निःशुल्क व्यवस्था कर सकें तो बहुत अच्छा रहेगा, जिससे उर्दू के विकास में और उन बच्चों के रोजगार के लिए बहुत ही बेहतरी के रास्ते यहाँ पर खुल सकेंगे। तो मेरी सभी उर्दू के संगठनों से अपील है कि जितने भी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो टीजीटी उर्दू की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए आप यहाँ पर शिक्षा व्यवस्था निःशुल्क अगर आप कुछ कर सकते हैं तो वो उसमें कर सकें, ताकि ये जो वैकेंसी यहाँ पर आने वाली है दिल्ली गवर्नमेंट में 730 वैकेंसी, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स को रोजगार मिल सके और उर्दू भाषा का भी यहाँ पर वर्चस्व बना रहे। तो दोस्तों ये सारी जानकारी हमें उपलब्ध कराई थी शमशुद्दीन सर ने। इस वीडियो के माध्यम से मैं शमशुद्दीन सर का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्हीं के प्रयासों से ये सारी जानकारी हमें उपलब्ध हो पाई है और उन सभी कैंडिडेट्स की तरफ से भी मैं शमशुद्दीन सर का धन्यवाद करूंगा जो दिल्ली गवर्नमेंट में टीजीटी उर्दू बनने का सपना देखते हैं और सपना देख रहे हैं और वैकेंसी का वेट कर रहे हैं। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी टीजीटी उर्दू दिल्ली गवर्नमेंट के अंदर। अगर आपको जानकारी और वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए दोस्तों, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स तक जो टीजीटी उर्दू बनना चाहते हैं उन तक ये वीडियो पहुंच जाए और ऐसे सभी संगठनों तक ये वीडियो शेयर कर दीजिए दोस्तों जो टीजीटी उर्दू बनने के लिए कैंडिडेट्स की किसी भी तरीके से हेल्प कर सकते हैं, उन सभी तक ये वीडियो ज़रूर शेयर कर दीजिए। दोस्तों ऑल इंडिया में स्पेशल एजुकेशन और सभी प्रकार की टीचिंग वैकेंसी से जुड़ी ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ साथ हमारे चैनल की सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।